सफरनामा की टैजी सीरीज के एपिसोड 5 में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है मैं हूँ आपका मुसाफिर रित्विक विसेन और इस वक्त मैं हूँ स्टैनली में और आप सोच रहे होगे कि बाई सब समर में ये जैकेट क्या कर रही है तो भाई साब इतनी कड़ाके की ठंड बढ़ रही है ना मैं आपको बता नहीं सकता हूँ कि जैकेट निकालनी ही पड़ी और स्टैनली जो है वो एकदम नौर्थ में पढ़ता है अगर आप मैप में देखिए और ये जो जगे है ये स्टैनली विलेज है जहां अज अपना रात का आशियाना है और बढ़िया प्रॉपर्टी है एकदम बीच फेसिंग प्रॉपर्टी है सामने समुंदर है और ये जो आप मांटेन देख रहे हैं इसको वालनेट बोलते हैं तो कल यहाँ पर जाएंगे काफी अच्छा व्यू है काफी अच्छी लोकेशन है और जैसे कि मैं आपको दिखा पाऊं सामने बढ़िया नीला समुंदर क्या चाहिए जीवन में आ रहा हो यहाँ पर थोड़ा टाइम माइं गोजारो संसेट फंसेट क्या प्रॉपर्टी शैप्टरिंग हो और कमरा भी और समुंदर आप देख पाएंगे तो यह है व्यू तो यार मैं भी सोच रहा हूं कि फटाफट जरा संसेट क्या जाए कुछ बढ़िया एक दो टाइम लाप्स आपके लिए बनाते हैं और बहुत जल्दी आपसे मुलाकात होगी वॉलनेट से तो यह गुड़ मॉनिंग स्टैनली आपका वापस से स्वागत है इस वक्त फुड़ा मौसम थंडा है पर हिमत करे तीशेट पहने हुए है तो यार अगर आप यह देखो यह किसी हिल स्टेशन वाली फीलिंग नहीं दे रहा है आपको पड़िया इंगलिश स्टाइल के तो यार इस वक्त मैं ती नट की दरफ जा रहा हूं और इस वक्त चेरिलिफ्ट में हूँ आप इस रास्ते पे पैदल भी वॉक करके जा सकते हैं थोड़ा सा स्टीप रास्ता है अभी यार समय का भाव है क्योंकि इसके बाद क्रेडल माउंटे निकलना है तो अमने का जरा थोड़ा शॉटकट अपनाया जाए तो देवियों सजनो दन नट में आपका स्वागत है और जैसा कि आप बोर्ट पर देख सकते हैं यह सरकेट है पूरा टू किलोमीटर का जो भी हम फटा-फट कवर करेंगे और यार इस जगे की एक मज़िदार जो बात है वो यह है कि कि इसी जमाने में यह एक अक्टिव वॉलकेनो था अभी एक्स्टिंक्ट हो चुका है और यार कहा यह भी जाता है कि यह जो नट है यह उलूरू से बड़ा है मतलब यहसा कहीं प्रूव नहीं है चलेंगे बहुत जल्दी किसी ना किसी से परनामा में तो यार मैं आ चुका लुकाउट पॉइंट पे और यार काफी बाबा बोकाली टेप की जगह है यह मज़ा आगया दिखके और पानी का तो कलर यहां पर आके मुझे अलग-अलग ब्ल्यू पता चलने के होते हैं यहां पर बच्पन की याद आगई सारी ट्रोंग में आगया बैठके बहुत बढ़िया बहुत उस्तम तो यार इस वक्त मैं दूसरे लुकाउट पॉइंट पे हूं और या बढ़िया व्यू है यहां से आपको स्टैंटी सिटी थोड़ा सा दिखेगा एक पार्ट पार्ट जैसे वही ही मैं रात को रुका हुआ था अगर आप देख पाए अपनी स्प्रीन पे और कैमरा पान करता हूं यार बहुत बढ़िया व्यू है और यहां पर एक छोटी से शिप भी खड़ी है जेटी भी है और यह आपका क्लिफ पॉइंट है तो भीया दूसरा लुकाउट और ब्यूटिफुल होती जा रही है तो यार मैं इस वक्त टाट्रोज बीच लुकाउट पॉइंट पे और आप स्क्रीन पे देख सकते हैं यह है स्टैनली शहर कामरा पान कर रहा हूं यार बहुत बढ़िया व्यू है अगर आप देख पाईए और हवा बहुत देस चल रह है और जैसा कि आप देखिए बहुत बढ़िया पीच रहा है तो बच्चे बाइस आप पूरा लुफ्त उठा रहे हैं इस वक्त यहां मौसम का और यह रहा अपना स्टैनली शहर बहुत बढ़िया शहर है और दिल को चूगया है मजा आगया वापस एक बर जरूर आँगा और एक पीच और है तो मतलब अगर आप देखो कि इती प्यारी फॉर्मेशन है यह रहा अपना शहर लेंट साइट पीच है और अपना राइट साइट बीच है तो मैं यह खहना चाहरा हूँ आपको कि यहां पर नट यहां की मेन लोकेशन है सबसे फेमस स्पोट है तो यहा सफर नामा टैजी सीरीज का यह एपिसोड यही तक और स्टैनली बताओ भाई बहुत खूपसूरत है तो बहुत जल्दी मिलेंगे टैजी की एक और खूपसूरत लोकेशन पर तब तक ख्याल रखिए खुश रहिए सुरक्षित रहिए शुवरातरी शभा के लिगशन है मैं मैं और तकटुब healthy थियर शुवरात जल्ड होड़ातरी शंया सबख वेएंसे हैं